प्रिपेर आई स्कुचिंग का जो ऑनलाइन पोर्टल है इस पर आपको विबिन प्रकाइफी सेक्ष्ट एक वीडियो दिये जा रहे हैं उसमें आज एक नहीं सीरीज रूप हो रही है जो संसथ को ले रखे हैं संसथ के बारे में यह है जो सीरीज है यह कही सारी सेक्ष्ट में आपको डिवैट करके दी जाएगी और इसका पहला पार्ट आपको उपलब्द कराया जा रहा है संसथ यानि कि पार्लियमें एक बहुत ही इंपोर्टन ओर्गन है एड्मिनेस्ट्रेशन का गवर्नेंस का और एक बहुत महत्वपून आइडियोलजी है किस प्रकार के सौंच पिस प्रकार की सोच का उदळर हूँ और यह समझने के लिए हमें थोड़ा सा प्राजीन लेविट पर जाकर प्राजीन सथर पन और प्राजीन इतिहास में जाकर के सोचना होँआ तो अगर आपको ध्यान हो तो हमारे था ही नहीं पुरी दुनिया में जो शाषन की एक वेवस्था थी वो राज ही अपने वेवस्त थी जहां पर राजा, महाराजा ऒगरा आपका हैते कि असे इसुथित्यों में जो राजा होते थे, वो ज़दातर हरिटी होते थे, या फिर वे अपनों जो सक्षिशाली, आधाशाण हो यहां पर जन्ता के प्रतिनित्व का कोई भी प्रश्न तब तक नहीं होजता था वस्तोतर यहीं चीजें महत्वपुन होती चली गए अलग-अलग समय में अलग-अलग समुधायों में विश्व भर में इस सोच के विरुध अनेक अनेक प्रकार के विचार आगे आते चले तो आप पाएंगे कि यही वो चीज है जो कहीं न कहीं जन्ता को करप्शन, माल अड्मिस्ट्रिशन और इन सब समस्याओं को दोचार होने के लिए मजबूर करते थी तो धीरे-धीरे इसको लेकर के जन्ता में जार्डोगता बहना शुरू हुई और इस चीज के कारण ही ए इसी वीचारधारा के अंदर में थोता है और लोगतंत्र को चलाया कैसे जाए लोगतंत्र का रियल इंप्लिमेंटेशन और ग्राउंड कैसे हो इसके लिए जरूरी था कि हम एक ऐसा मेकनेस्टम डवलप करें एक ऐसी वीचारधारा और ये प्रक्रिया डवलप करें जो की बस्तुतह एडविनिस्ट्रेशन को पब्लिक तक टिलिवर करें और पब्लिक के ब्रति रिस्पॉंसेबल हो और पार्लियमेंट वो ऐसा एक मीडियम बनके सामने आया अगर हम ध्यान से देखें तो हमें अंदाजा होगा कि एंशेंट इंडिया में अगर आप एंशेंट इ देरा पर प्रॉमिनेट है उसके बाद धीरे-धीरे करके इनका अस्तित्व कम और समाप्त होता चला जाता है लेकिन अगर हम पार्लिमेंट्री फॉर्म के डेवलप्मेंट की बात करें तो एंशेंट इज में तो काफी सारी जगों पर अलग-अलग तरीके के फॉर्म्स ऐस इसके कुछ ट्रेसिस मिलते हैं जहांपर ऐसी कांसिल्स बना करके गवर्मेंट का मॉडल डेवलप करने का प्रयास किया जाता है लेकिन यह बहुत ही सिस्टमेटिक नहीं था और बहुत ही ज़्यादा समय तक परसिस्क नहीं करता इसके बाद जब हमारा अगला चराड आता जहां से अधनिक्ता कर शुरुवात भी बानते हैं तो अगर हम ब्रिटिश मॉडल की बात करें क्योंकि ब्रिटेन ही वह मॉडल है जो लगभपुरी दुनिया में प्रयोग किया जाता है तो ब्रिटिश मॉडल जो संसत का है पालियमेंट का है उसके लिए हम दो तीन मेंने कार्टा मेंने कार्टा मेंने कार्टा जिस पर वहां के किंग जेम्स ने साइन किया था और मेंने कार्टा से वहां की लोगों को अधिकार मिले वहां की रिप्रेजेंटेटिव बोगों को अधिकार मिले इसके सिवा जो वहां का वेस्ट मिनिस्टर मॉडल है जिसको ल तो बिटिश एरा में ही, बिटिश राशनकार में ही सबसे पहले 1919 के एक्ट से इसको स्टेट लेवल पर या इनिकि प्रोवेंशियल लेवल पर बाइकेमिल सस्टम स्टार्ट किया गया था, तो इस अधनाकम प्यवस्था स्टार्ट की गई थी, हलाकि यूनियन लेवल पर, य 1935 के एक्ट से होती है, जो भरत सर्कारी दिनियों 1935 के रूप में जहर राता है, यह है इसका बिसिक हिस्ट्री जहां से देखना चाहें और समझना चाहें कि कैसे इसका थौट अबलब हुआ और किस प्रकार से यह है, अब हम देखते हैं कि यह इस प्रकार से गवर्मेंट स प्रकार की सरकार और दूसरा है प्रधान मंत्री प्रकार की सरकार, जो रास्ट्रोपती प्रकार की सरकार है, जैसा कि आप USA में देखते हैं, USA का एक्लासिकल एक्जामपिल है, और जो प्रधान मंत्री प्रकार की सरकार है, जिसमें बेसिकलिए हम मंत्रे मंडलिय सरकार जिस प्रार्लिमेंटरी फ्रम अफ गवर्मेंट होती है उसमें head of the government और head of the state ये दोनों अलग होते हैं यानिकि head of the state है जो राज्यक प्रमुख है और जो सरकार का वास्तवीर प्रमुख है इन दोनों में अंतर होगा ये दो different लोग होगे जबकि राष्ट्रपतिय प्रकार की सरकार में यानि कि Presidential form of government में यह दोनों सेम होंगे, इन दोनों को एक जैसा ही एक ही व्यक्ति के पास यह दोनों power होंगे, अगर आप इस चीज़ को समझना चाहें तो भारत का और अमेरिका का example लेकर के आप इसको बहतर समझ सकते हैं, भारत के राष्ट्रपति है, लेकिन वास्तविक सकता वास्तों में प्रधानमंत्री के पास होती है, जिनको हम डिफैक्टर रूलर भी कहते हैं, और जबकि डिजोर, डिजोर अथ्वार्टी जो है, वो प्रिसीडेंट के पास है, अगर हम अमेरिकन मोडल को ध्यान से देखें, त सरकार के प्रवोग तो है ही है, तो ये बड़ा अंतल होता है इन दोनों में, और दूसरी एक बहुत महत्योपूर्ण फीचर होती है अड्मिनिस्ट्रेशन गी, और वो होती है सेपरेशन ऑफ पावर, सेपरेशन ऑफ पावर को समझने के लिए कुछ यू समझे कि जो सरकार होती है, जो सरकारी में व्यवस्ता होती है, उसमें तीन प्राउम कांग होते हैं, एक्जिटिव, लेगिस्लेटर और जुटिश्री, जुटिश्री तो साइट में रखेए, तिनों से अभी हम इस पर चर्चा नहीं कर रहे हैं, जो एक्जिटिव और लेगिस्लेचर है, वो स्ट्रिक्ली सेपरेट हों, यह प्रसिडेंशल फॉर्म अफ गवर्मेंट में होगा, जो कैबिनेट फॉर्म अफ गवर्मेंट है, जो वेस्ट मिनस्टर मोडल है, उसमें एक्जिटिव और लेगिस्लेचर कम्प्ली सेपरेट नहीं होंगे, इस बात को समझने के लिए आप प्रसिध किशन आफ बात समय हों गयां तो भारत का एक्जाप्ल ने सकते हैं, जो भारत में सौनसत के लिए का मानते हैं, वे विधायेका मेंका है, जो विधायेका का है और एक अंग वो रास्ट्रौपती भी भी है। और राश्ट्रौपती का प्रमुख भी उत्यु पर obedience क समझें कि हमारे यहां separation of power उतना strict नहीं है जितना strict USA में है तो इस प्रकार से complete separation of power की भावना इसमें नहीं होती है जो cabinet form of government होती है या west minister अब हम भारत की संसत के बारे में चर्चा स्टार्ट करेंगे और इस प्रकार से में चुदाना जाएंगे भारत में संसत बंती कैसे हैं भारतिय संसत का धाचा कैसा है भारतिय संसत को किन-किन अनुक्षिदों के अंतरगत्स रिजद किया गया है और अभी तक उसमें क्या membership है और किस प्रकार से में चुदाना वोग कराये जाते हैं तो सबसे पहले भारतिय संसत इंडियन पारलेमेंटBC के टीम भार ठीम ठीम प्रधार मंत्री राज्यों की परिशन जिसको हम अपर हाउस या राज्य सभावी कहते हैं और लोग सभावी कहते हैं जो भारतिय संसद है उसके प्रावधान संभिहार के भाग 5 के अध्याय 2 में यानि की चैप्टर 5 पार्ट 5 ऑफ चैप्टर 2 में आर्टिक 79 से लिख करके 1.2 तक दिये रहे हैं और भारतिय संसद का गठन सर्व प्रथां 1952 में हुआ था संसद का गठन पहली पार 1952 में किया था तो संसद के तीन अंग है एक है रास्ट्रोपति दूसरा है राज्यसभा और दीसरा है लोग सभा अब हम राज्यसभा पे चर्चा करते हैं जो राज्यसभा है उसका वर्ड़ नुक्षेदपसी में किया गया है और जो लोग सभा है उसका वर्ड़ अर्टिकल एक्यासी में किया गया है आपके जाहिदानी के लिए मैं बता दो कि राज्यसभा और लोग सभा ये नाम सरक्षों 1954 में दिये गए 1954 से इनको पांसल अव स्टेप और हाउस ओफ पीपल ही कहा जाता था तो जो राज्यसभा है जो अपर हाउस है उ राज्यों से और संग्षाश्य चेत्रों से फिर कि बारा सदस्यों का मन tacos करेंगे भारत के रास्ट्रोपती यह बारा सदसे लिट्रीचर साइंस आर्ट और सोस्रिस इन चाड़ छेत्रों से आने चालिए और इनका मनो Shelby आपकपबागी इताने कि पार है विस्रमाश्यसा दो स्टेट से चुन करके आते हैं और उसके बाद 12 मेंबर राष्ट्रपती द्वारा मनुनीत होते हैं तो इस प्रकार इसकी कंपोजिशन में पांच सदिस्टों की कमी अभी है जो चार मेंबर संद्शाशे चेत्रों से आते हैं यहां पर यह ध्यान रखिएगा इन में से तीन मेंबर डेली से आते हैं और एक पुड़चिरी से आता है तो जो बाकि हमारे हैं को साथ यूनिट टरिटरीस हैं दो यूनिट टरिटरीस से चार लोग आते हैं चार संसर आते हैं राजे सभा के बाकि पांच जो यूनिट टरिटरीस हैं उसे कोई भी संसत राज्यसाभा पर चुनकर नहीं आता। जो राज्यसाभा के बारे में कुछ विशेश बाते जा लीजे। राज्यसाभा एक पर्मानेंट बॉड़ी है यानि कि ये कभी भंग नहीं होती है, ये पर्टिनुसली वह करती है। और इसको कभी भंग किया नहीं जा सकता। इसके जो सदस्य है, इसके सदस्यों का चुनाओ, प्रत्यक राज्य की विधान सभा के निर्वाचित सदस्यों रहा है। ये कि अल एक्टेड मेंबर्स अफ स्टेट विधान सभा असेंबली विट वोट इन राज्य सभाई एक्शन्स। त्यार रखेएगा। जितने की निर्वाचित सदस्य है, यानि कि मनुनी सदस्य राज्य की राण सभा के इसमें भाग नहीं ले सकते है। और जो इलेक्टेड मेंबर्स हैं विवोट करेंगे और इसके इलेक्शन में जो प्रक्रिया होगी वो है प्रपोर्शनल रेप्रसेंटेशन थ्रू सिंग्ल ट्रंस्टरबिल वोट्ट यानि कि समानुपातित प्रतिनिदत्व पध्धति द्वारा एकल संक्रमडिय मत से इन उसका सभी वर्म और राजनीटिक द्रों को एक प्रपोर्शन में रेप्रेजैटिशन दिया जा सके इसलिए इसमें यह प्रप्धति अपना ही क्या है जो राज्यसवा होती है उसका जो हेड होता है जो प्रमुख होता है वो भारत का अभराश्टरबती होता है इसको आप इस प्रकार से कह सकते हैं कि Vice President is the next official chairman of Rajasabha, राज Kopr राष्टरपती राजेसभा के पदेन अध्यक्ष होते हैं, पदेन कहने का है, एक्स ओफिसियो कहने का मतलब यह है, कि कोई भी व्यक्ति जो भारको प्राष्टरपती है, वही राज्यसभा का अध्यक्ष बन सकता है इसके सिवा राज्यसभा में एक डेप्टी चेर्मेन या उपाध्यक्ष का भी पद होता है राज्यसभा का उपाध्यक्ष राज्यसभा के सदस्यों के दोला चुना जाएगा तो मेंबर्स ऑफ राज्यसभा दोला चुना जाएगा सामान ये परंपरा यह रही है कि राज्यसभा के उपाद्यक्ष की सीट हमेशा विपक्ष के नेता को दी जाती है यह परंपरा है ध्यान रखेगा ऐसा कोई नियम लेकिन है निकिन यह परंपरा राज्यसभा में अगर हम सीटों की बाद करें सबसे अधिक सीट उतरप्रदेश से आती है तो टाव थ्री स्टेट से है यूप महारास्ट्र तमिलाडू थर्टीवन नाइटीन और 18 में ब्लस अब राज्यसभा अब आजें हैं हम लोगसभा की बार करते हैं जिसे हम हाउस अफ प्यपो यह लोग भॉस भी कहते हैं जब लोगसभा का घटयन किया गया था तो प्राव्भी प्रावधानों में इसकी मक्सिम में confident सबसे संखिया थी, 500 सदस्शे किया थे जो कि 1987 ने बढ़ा करके 552 कर दिया है लोग सब्धा में मैक्सिमम 552 सदस से हो सकते हैं और यह 552 सदस से उनका composition जिस प्रकार है कि 530 सदस से राज्यों से 20 सदस से संगशाषिक राज्यों से और दो सदस से annual Indian community यानि की आमिभार की समधाय से बनुनीद किये जाएगे जो पास्तों प्रीस और बीस है इनका चयन इनका चुनाओ हुआ और इनका चुनाओं में जनरल पब्लिक बोट डालेगी यानि सामाने जल्दा बोट डालती है जिसमें इनिवर्सल एडर सफरेज का इस्तरमाल होता है यानि की जो भी व्यक्ति 18 और शिया उपर की आयोप्त कर चुके हैं और भारत के नामरिक है जो इसमें मनतान कर सकते हैं जिसमियों, देदों के लिए बोट डालेता अधिकार इस वाले एलेक्टिण में अन्य लोग-सफ़ा एलेक्षन में किया गए गया वर्तमार में अगर हैं लोकसभा की सदस्यों की बात है तो वर्तमार में लोकसभा में कुल पार्सो पैडानी सदस्य हैं, मैक्सिमल पार्सो बावन हो सकते हैं, याद रखेगा अभी पार्सो पैटानीस है, जिसमें से पार्सो की सदस्य राज्यों से आते हैं, तेरह सदस्य सम रिषाषित राज्ज्यूसे राते हैं और दो आंग्ल भारती समझभदायब की लोग इसमें सर्दसित, जो ला आंग्ल भारती समझभदायब की लोग है न मनुनीः दो आ है इसमें एक महाध्यूभाञ न अनुनों पॉइंट यह जो याद रिखना चाहिए अभी रेसेंट किया गया है 95th Constitutional Amendment 2009 के द्वारा कि ये 2020 तक लाग रहे जाए जाए कि अभी 95th Constitutional Amendment ने इसको 2020 तक के लिए कुछी इसका नॉमिनेशन प्रोसेस कॉंचिनिया रखा है कि लोकसभािय। वो एक और स्थाइ सदन है और इसका कारेकार पांच वर्श होता है सिस्विस्व कारेकार पांच वर्श होता है तर जाहित पाँच वर्स के भीधर ही पाँच पर समागत होने से पहले ही अगली रोगसभा के चुनाव कर अलिये जाते हैं इसमें सभी सदस से वोट डाल सकते हैं, हमने आपके असा बताया पहले यह जो वोटिंग एज थी, वो 21 एर्स थी, 21 साल थी, इसको बाद में घटा करके 18 साल कर दिया गया और यह घटा करके 18 साल करने कारे, 61 समगिधाम संशोदन अधिनिया, 1988 के बारा किया गया और इस 61st Constitutional Amendment ने वोटिंग एज घटा करके 21 से 18 मेर दी थी इसके बाद इसमें जो सीट्स हैं, जो राज्यसभा के बारे में आपको बताया है कि राज्यसभा की जो भी सीट्स हैं, वो आपको स्टेट्स के थूब रहेंगे जबकि लोगसाभा की जो सीट्स हैं, उसके लिए हम election constituencies देखते हैं, यानि कि लोगसाभा शेत्र या निर्वाचन शेत्र देखते हैं और ये निर्वाचन शेत्रों का गठन कैसे होगा, इसके लिए आर्टिकल 81 का क्लास 2 कहता है कि जैसे population के हिसाब से हिंदा allocation करने की कोशिश की जाएगी और कोशिश यह भी की जाएगी कि सभी constituencies में population को लिपक दराद रखा जाए हैं और इसके परपस के लिए धाले अमेंटने Delimitation Commission का गठन के संसत परिसीमनायोग का गठन करती है और प्रावधान यहां किया गया था कि प्रतिक जनलर्ना के बाद एक delimitation commission बनाय जाएगा ऑक delimitation आयोग बनायाग बनाया जाएगा, जो कि जनसंख्या की वृध्य के अलोबाद में संसदिय सी तुम्ले वृध्य और इसके दिस्ट्रिबूशन का कारिय करेगा अभी तक भारत में चार बार दिलिमिटेशन का विशन का बेटर किया गया है 152, 162, 172 और 2000 करूए कि 51 की जननना के बाद, 60 की जननना के पाद, 71 की जननना के पाद, और 2001 की जननना के बाद, कि अवजचार बाद, जो लास्ट दिलिमिटेशन करूशन का विशन यादि की परिसीमान आयोगपर्य था उसके अध्यक्षत है जिस्टुश को दीप सेंग और वास्तों में इसमें प्राफधान दिया गया कि जो सीट्स हैं उनके नंबर में अब इंप्रीज कर पाना समझो नहीं है सब्सक्राइब कि 42nd Constitutional Amendment Act ने ये कहा था कि 2000 वर्ष 2000 तक 1971 की जंगर्ना के आधार पर ही जो सीट्स हैं और जो Constituencies हैं वो एक्जेकली सेम रहेंगी सीट्स और जो एलोकेशन ऑफ सीट्स किया था वैसे ही बढ़ती नहीं रहेगा 2000 वर्ष 2000 तक लेकिन 84 में समिदान समझो ने ये इसमें चेंज किया और कहा कि अब जो नंबर ऑफ सीट्स हैं वो 2026 तक नहीं बढ़ेंगी लेकिन जनसंख्या का जो डिस्ट्रिबूशन इन कॉंस्टिट्यूइंसीज है यानि कि जो निर्वाचन शेत्रों में जनसंख्या का विधरर्ण है वो 2001 की जन लड़ना के आदार पर किया जाएगा यानि कि स्टी के रिजर्वेशन का प्रावधान है स्टी और स्टी अनसुचित जाती और अनसुचित जन जाती का और यह प्रावधान अनुक्षित 330 के अंतर किया गया है और चनल में समिदान सर्शुदन अधिनियों 2009 ने कहा है कि यह आरक्षन 2020 तक कॉंटिन्यू रहेगा यानि कि 2020 तक अनसुचित जाती और अनसुचित जाती ओं यह प्रावधान अरक्षर का रहेगा अप्रावध में अच्छित गया गया था फिर दस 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 बढ़ाते होगे अब यह रचैट कियागी है 2009 में कि 2020 तक अरक्षर की जो वैवस्ता है वह ऐसे ही कुटिन्यू रहेगी तो अ राजयसभा के स्ट्रक्चर है। इस स्ट्रक्चर को देखने के बाद आप समझ सहे हैं कि यह समस्ट हमारे लिए इस प्रकार सिखा रही करती है और इसके स्दस्यों का चुदाओं कैसे होता है। राजयसभा का जो मेंबर है वह हम बिसिकली अपर हाउस मना जाता है और जो लोकस अब सहब है उसको लुआर हाउस ना जाता है या पॉपुलर हांस भी इसको कहा जाता है इसके वाद हम घल Kr लेक्चर में लोकस अब और राजय सम्हा की कारे इसके रध्यक्ष और इसके प्रक्रियाओं के बारे में चर्चा करेंगे नहीं बाद